Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस दुश्मन से दोस्ती तो करनी ही पड़ेगी। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे दुश्मन के बारे में बातें करने वाली हूँ ना, जिसे अगर आपने अपना पक्का दोस्त बना लिया तो ये आपको आपकी सारी विश को मैनिफेस्ट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा ये आपको हमेशा हाई वाइब्रेशन एनर्जी में रखने में भी मदद करता है और इसके अलावा ये आपको ना हर समय आपकी टेक्निक पावरफुली डन करने में भी मदद करता है। और ये दुश्मन कहाँ है पता है? ये दुश्मन हमारे अंदर ही मौजूद है और जब इसे हम अपने दुश्मन की तरह ट्रीट करते हैं ना, तो कई सारी प्रॉब्लम्स जाने अनजाने हमारी लाइफ में आते रहती हैं। पर जब ये हमारा पक्का दोस्त बन जाता है ना, तो कई सारी अमेजिंग चीज़ें हमारी लाइफ में होना शुरू हो जाती हैं। और जब आप इतनी सारी बातों को सुन रहे हो तो आप ये सोच रहे होंगे कि ये आपका होने वाला दोस्त आखिर है कौन? ये आपका होने वाला दोस्त कहीं नेगेटिव थॉट्स तो नहीं? जी नहीं, मैं उन चीज़ों के बारे में बात नहीं कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ खुद को बार बार ब्लेम करने की आदत के बारे में। जब भी अगर हम किसी काम को डन करते हैं और वो काम हम बहुत खूबसूरती से नहीं कर पाते हैं तो क्या होता है, हम चार दिन तक उसी बारे में सोचते रहते हैं, हम ये फील करते रहते हैं कि हमसे गलती क्यों हो गई, हमने ऐसा क्यों किया, हमने ये ठीक क्यों नहीं किया, हम ऐसा कैसे कर सकते हैं, मेरी वजह से ये सारी चीज़ें हो गई। हम क्या करते हैं ना कि हम तीन चार दिन तक इन्हीं विचारों को अपने मन के अंदर लेके चलते रहते हैं। और ये जो एक कमी है ना कि खुद पे डाउट करना, खुद को ब्लेम करना, खुद को बुरा फील कराना और इस तरह से बुरा फील कराना ना कि जहाँ पे आप अपने ऊपर की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेने के बावजूद अपने आप को और ज़्यादा नीचा दिखाते रहते हो। ये खुद को नीचा दिखाने वाली आदत के कारण ना क्या होता है ना कि कई बार हमारे अंदर की जो पावर है ना वो भी धीरे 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 ना कम होने लगती है। और जब ये पावर हमारे खुद के अंदर की कम होने लगती है ना तो इस वजह से हमारी टेक्निक पावरफुली डन नहीं होती, हमारी विश मैनिफेस्ट नहीं होती और इसके अलावा जो चीज़ों को हम नहीं चाहते वही सेम चीज़ हमारी लाइफ में होना शुरू हो जाती है। तो जब ये आदत आपको इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है तो क्यों ना इससे हम दोस्ती कर लें। और जब आप खुद को एक्सेप्ट करने लग जाओगे, अपनी गलती होने के बावजूद अपने आप को बोलोगे कि कोई बात नहीं, हो गई तो हो गई, मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, पर नेक्स्ट टाइम मैं ध्यान रखूँगा कि ये चीज़ें ना हो। जब आप खुद को पूरी तरह अप्रिशिएट करने लग जाओगे, अपने आप से प्यार करने लग जाओगे और अपने बारे में ज़्यादा टाइम तक ये बातों को नहीं सोचोगे, नेगेटिव फील नहीं करोगे, तो क्या होगा, जिन चीज़ों को आप मांग रहे हो ना वो चीज़ें बहुत जल्दी आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होने लग जाएगी।
देखा है कि जो लोग इमोशनली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं उनकी विश कितनी जल्दी मैनिफेस्ट होती है। इसका रीज़न बस ये रहता है ना कि वो अपने आप को ज़्यादा टाइम तक इस गिल्ट वाली फीलिंग में नहीं रखते हैं। जब हम खुद को ज़्यादा टाइम तक इस गिल्ट वाली फीलिंग में नहीं रखते ना, तो हमारे अंदर सेल्फ एक्सेप्टेंस की पावर बढ़ जाती है। और जब हमारी ये पावर बढ़ जाती है ना, तो क्या होता है ना कि हमारे अंदर मौजूद सारी शक्तियों की पावर भी बढ़ जाती है, हमारे इनर बीइंग की पावर भी बढ़ जाती है। और जब हमारे इनर बीइंग की पावर, हमारे खुद के अंदर की पावर, हमारी कॉन्शियसनेस इतनी ज़्यादा पावरफुली काम करती है ना, इतनी ज़्यादा बेहतर तरीके से हमारी हर टेक्निक में लगती है ना, तो हर वो चीज़ जिन्हें हम पाना चाहते हैं ना, वो हर एक चीज़ हमारी लाइफ में मैनिफेस्ट होने लग जाती है। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.